सो हेलो एवरीवन, तो आज से जो है हम लोग जीके का जो पार्ट है, जो सीरीज़ वाइज, वो अलग तरीके से देखेंगे और बहुत ही ज़्यादा चेंजेस मैंने लाया है इसमें। देखिए, सबसे पहला चेंज मैं बता देता हूँ आप लोगों से कि ये लगभग हर एक एग्ज़ाम के लिए, चाहे वो आपका डिफेंस से हो या फिर SSC से हो, दोनों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही मैं ले रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद दूसरा बात यह है कि इसमें दस क्वेश्चन होंगे और सभी को मैं एकदम एक्सप्लेन करके, लगभग जो भी क्वेश्चन एक्सप्लेन करने लायक होगा, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ सभी को, जो भी एक्सप्लेन करने लायक होगा वो करके आपको बिल्कुल क्लियर करूँगा, ठीक है। और कोशिश करूँगा कि आप लोगों का कन्फ्यूज़न हो वो दूर हो जाए और आप लोगों को याद हो जाए, ठीक है। और उसके बाद वीडियो शुरू करने से पहले एक चीज़ बोलना चाहूँगा आप लोगों से कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो यार, नया आए हो तो, और बेल आइकन को भी प्रेस कर दो ताकि जो भी अपडेट हो आपके पास पहुँच जाए सबसे पहले। अब देखते हैं पहला क्वेश्चन आज का हमारा। पहला क्वेश्चन है, डीएनएस डीएनएस एक नेटवर्किंग शब्द है जिसका संदर्भ डैश में होता है। जो डीएनएस है इसका फुल फॉर्म होता है डोमेन नेम सिस्टम, यानी कि ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अब इसके कार्य के बारे में बताते हैं हम। ये एक ऐसा सिस्टम है जो कि जो कंप्यूटर सेवाएं होती है उसमें इंटरनेट या कोई निजी नेटवर्क है, निजी यानी प्राइवेट नेटवर्क, तो उसके लिए उसमें उसको जोड़ता है, मतलब संसाधन के लिए क्रमिक नामकरण प्रणाली, मतलब क्रमिक क्रम से संसाधन की ये प्रणाली है, प्रणाली यानी कि सिस्टम है, उसको जोड़ने के लिए क्रम क्रमानुसार जोड़ने के लिए डोमेन नेम सिस्टम इसको बोला जाता है, ठीक है। समझ गए, क्लियर है। आगे दूसरा है हमारा, टेलीफोन एक्सचेंज का आविष्कार किया था। टेलीफोन एक्सचेंज का डैश ने आविष्कार किया था। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि तिवादर पुस्कास ने टेलीफोन एक्सचेंज का आविष्कार किया था, ठीक है। अगला, स्कर्वी मसूड़ों से खून आना किस विटामिन की कमी से होता है? तो ये स्कर्वी बीमारी है जो कि जो हो जाए तो आपके मसूड़ों से खून आएगा, ठीक है। और ये बहुत ही गलत मतलब बुरी बीमारी है, तो इसलिए, और इसके जो विटामिन जो इसका कारगर होता है, मतलब जिसकी कमी की वजह से होता है, वो है ऑप्शन सी, यानी कि विटामिन सी की कमी से ये होता है। अब हम बात कर लेते हैं बाकी विटामिन की अगर, तो विटामिन के की कमी से, अगर विटामिन के की कमी हो जाएगी तो आपके शरीर में जो रक्त का थक्का है, यानी कि अगर आपका कहीं कटता है तो उससे ब्लड आना लगातार जारी रहेगा, यानी कि ब्लड का थक्का नहीं बन पाएगा, ठीक है। अगर विटामिन बी टू की कमी हो जाती है तो आपका जो त्वचा है, यानी आपकी स्किन जो है वो फटने लगेगी, ठीक है, तो त्वचा में प्रॉब्लम हो जाएगा, ठीक है, अगर बी टू की कमी होती है तो। विटामिन सी का तो मैंने बता दिया, और विटामिन डी यानी कि विटामिन सॉरी विटामिन डी बोल रहा हूँ, ऑप्शन डी यानी कि विटामिन ए की कमी हो जाएगी तो आपको रतौंधी जैसी बीमारी यानी कि आँखों की बीमारी हो सकती है, ठीक है। तो सबका क्लियर कर दिया मैंने।
आगे चौथा नंबर जो हमारा क्वेश्चन है वो है एकरास सपोता किसका वैज्ञानिक नाम है। यहाँ पे ऑप्शंस दिए गए हैं, सही आंसर हो जाएगा इसके लिए ऑप्शन डी यानी कि चीकू का। चीकू का जो वैज्ञानिक नाम होता है वो है एकरास सपोता, ठीक है। अगर सीताफल की बात की जाए तो सीताफल का जो वैज्ञानिक नाम होता है वो एनोना, एनोना, ठीक है, एनोना स्वाकोमैस, स्वाकोमैस होता है इसका नाम, स्वैकोमैस, ठीक है। तो ये जो होता है सीताफल के लिए। अगर हम सेकंड बात करें गुलमोहर के लिए, तो कि ऑप्शन बी है, तो इसका नाम होता है डेलोनिक्स, डेलोनिक्स, डेलोनिक्स इसका नाम हो जाता है वैज्ञानिक नाम, ठीक है, डेलोनिक्स, ठीक है, समझ गए। और अगर हम इमली की बात करें तो इमली का तो लगभग सबको पता होगा, आई होप कि सबको पता हो, लेकिन मैं बता देता हूँ। टेमे, टेमेन रिड्स, टेमेनरिड्स, ठीक है, इंडिका इसका नाम होता है, टेम, टेमेरिंड्स इंडिका, ठीक है, इमली का नाम होता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी यानी कि चीकू हो जाएगा। झींगा डैश प्रजाति के अंतर्गत आता है। तो जो झींगा है ये सबसे पहले तो मैं बता दूं ये मछली होती है, झींगा, झींगा मछली, ठीक है। और ये जो प्रजाति के अंदर आती है वो है आर्थ्रोपोडा, यानी आर्थ्रोपोडा प्रजाति के अंदर झींगा आती है, ठीक है, मछली। अब एक और चीज़ मैं बता देता हूँ, इसमें कुछ और चीज़ें हैं जो कि आती हैं। उसमें एक और चीज़ है कि एक चिंगट मछली होती है, चिंगट, ये मछली भी आर्थ्रोपोडा के ही अंतर्गत आती है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो केकड़ा जो होता है, केकड़ा, और उसके बाद मकड़ी, मकड़ी, उसके बाद बिच्छू, गोजर, सतपर्दी, ये जितने भी हैं ये सब आर्थ्रोपोडा के अंतर्गत आते हैं। आई होप कि आपको याद रहेगा जो भी है। झींग, झींगा के अलावा आपका चिंगट मछली, केकड़ा, मकड़ी, बिच्छू और गोजर, ये सब जितने भी हैं ये आर्थ्रोपोडा के प्रजाति के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। आगे छः नंबर क्वेश्चन हम देखते हैं, कौन सा पदार्थ मिलाने से कांच को हरा रंग मिलता है। तो अगर हम कांच में अगर हम मिला देते हैं आपका, तो अगर हम कांच में क्रोमियम ऑक्साइड मिला देते हैं, यानी कि ऑप्शन सी जो है अगर हम मिलाते हैं तो इसका जो रंग होगा हरा रंग मिलता है, ठीक है, मिलाने से, ठीक है। अगर हम कैल्शियम ऑक्साइड मिला देते हैं इसमें सो, तो हमारा देखिए मैं बता देता हूँ आप लोगों से, जो अगर आप कोबाल्ट ऑक्साइड मिलाएंगे तो आपका गहरा नीला बन जाएगा। अगर आप मिला देते हैं उसमें सेलेनियम ऑक्साइड तो नारंगी लाल हो जाएगा। सोडियम क्रोमेट मिलाने पे हरा हो जाएगा, सोडियम क्रोमेट, ठीक है। और उसके बाद तो सोडियम क्रोमेट मिलाने से आपका जो है हरा रंग मिल जाएगा आपको, और इसी प्रकार से और भी ज़्यादा होते हैं बहुत सारे, तो वो सब हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं हम, तो हमारा ये आप लोग नोट कर लेना, ये ऑप्शन सी हो जाएगा, क्रोमियम ऑक्साइड से हरा रंग मिल जाएगा, ठीक है। चलिए आगे, तो हाँ, डैश त्यौहार पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। ऑप्शंस हमारे सामने है, दशहरा, होली, क्रिसमस या राखी। सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी यानी कि होली। होली जो है वो पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है, ठीक है, ठीक है। चलिए अगला, अगला हम देखते हैं। अगला है हमारा कि व्यापार संतुलन, बैलेंस ऑफ ट्रेड में किन दोनों के बीच का अंतर होता है, ठीक है। तो इसका ऑप्शंस आपके सामने है और सही आंसर मैं बता देता हूँ आपका ऑप्शन बी जो है यानी कि देश का निर्यात और आयात के बीच का अंतर होता है व्यापार संतुलन में। व्यापार संतुलन साफ साफ अगर हम वर्ड की बात करें व्यापार संतुलन, तो इससे ही सम, सम, समझ में आ रहा है हमें कि व्यापार में संतुलन कब होगा, आयात और निर्यात के का जो बीच का होगा उसी को ना व्यापार संतुलन बोलेंगे। तो ऑप्शन बी हमारा सही हो जाएगा एट नंबर का। अगला है नौ नंबर, निम्न में से कौन सी गैस यदि वातावरण में हो तो अपनी गंध से जानी पहचानी जाती है, ठीक है। तो इसका अगर हम बात करें तो सही आंसर इसके लिए हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि सल्फर डाइऑक्साइड। सल्फर डाइऑक्साइड को अगर आप हवा में छोड़ देते हो खुला खुले वातावरण में तो वो अपनी गंध से आपको पहचान में आ जाएगी, ठीक है। इसमें गंध बहुत होता है तो इसलिए ये पहचान में आ जाएगी, ठीक है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि सल्फर डाइऑक्साइड। आखिरी है हमारा, भारत में जैव भौगोलिक क्षेत्र की संख्या कितनी है? हमारे इंडिया में जैव भौगोलिक क्षेत्रों की संख्या टोटल ऑप्शन बी यानी कि दस है। दस जैव भौगोलिक क्षेत्र हैं इंडिया में, हमारे भारत में, ठीक है। अब बता देता हूँ मैं कौन-कौन से। देखिए, लद्दाख का ट्रांस हिमालयी क्षेत्र, ठीक है, उसके बाद हिमालय पर्वतमाला, थार रेगिस्तान, दक्कन का पठार, पश्चिम घाट, उसके बाद अंडमान निकोबार का पश्चिमी और अंडमान निकोबार का पूर्वी भाग, ये दोनों अगर हम करेंगे तो 10 टोटल जो हैं वो जैव भौगोलिक क्षेत्र की संख्या है भारत में, ठीक है। तो आज के लिए ये 10 थे जो कि जीके के क्वेश्चन थे। I hope कि आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा समझ में आए होंगे और आपको पसंद भी आया होगा। ऐसे अगर पसंद आया हो तो लाइक करना और शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, और कमेंट सेक्शन में करके कमेंट बताना कि कितने आपके सही हुए और आपको ऐसे, ऐसे प्रिपरेशन करने में अच्छा लग रहा है कि नहीं, ठीक है। बाकी कोई भी सवाल सुझाव हो तो मुझे कमेंट भी कर सकते हो और इंस्टा और फेसबुक पे फॉलो करके वहाँ से भी पूछ सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक है। मिलता हूँ आगे की नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है।